हम आज से डेली टेंथ क्वेश्चन की एक एमसीक्यू फॉर्म में एक सीरीज चलाने जा रहे हैं, जो अभी तक स्टेट पीसीएस और अदर एग्जाम के लिए किसी भी बड़े से बड़े कोचिंग सेंटर ने चल नहीं चलाई है। तो आप सोने से पहले एटलीस्ट इन टेंथ क्वेश्चन को सोल्व करने उसके बाद सोएँ, क्योंकि ये टेंथ क्वेश्चन आपको हिस्ट्री, साइंस, ज्योग्राफी, इन्वायरमेंट और पॉलिटिकल साइंस से लिए गए हैं। तो आई होप कि ये आपको आपकी तैयारी में एक बूस्टर की तरह काम करेंगे और आपको किसी भी तरीके से डाइवर्ट होने से बचाएँगे। बिकॉज होता यह है कि हम प्रीलिम्स के टाइम पे तो प्रीलिम्स टाइप के बन जाते हैं, लेकिन बीच बीच में हम जो है उन टाइप के क्वेश्चन को नहीं याद कर पाते और ना ही सोल्व कर पाते। तो इसलिए आपको प्रीलिम्स का टच डेली मिलता रहे, तो इसलिए ज़रूरी है आप एटलीस्ट टेन क्वेश्चन डेली करें। अब देखिए इन टेन क्वेश्चन में आपको क्या करना है, पहले मिनट में, पहले दो मिनट में हम आपको टाइम देंगे इन टेन क्वेश्चन को सोल्व करने का। आप चाहें तो इसे वीडियो को पोस्ट करके भी सोल्व कर सकते हैं। तो इस सीरीज़ को आप कंटिन्यू करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे टेलीग्राम का लिंक ज्वाइन करें। तो पहला क्वेश्चन है, 1972 में पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संघ की स्थापना कब हुई, इसके अध्यक्ष कौन थे? स्थापना इसके अध्यक्ष। After Poona pact of 1932 Harijan Sevak Sangh was establish, its president was कौन थे वो आपको बताना है। उसी टाइप से सेकंड क्वेश्चन है, ये इसमें बताना है कि इसमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है, वो आपको देखना। अभी हम दो मिनट के बाद इसको डिस्कस करेंगे। मैं अभी इसको ऊपर कर देता हूँ, इसको कर रहा हूँ। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आपको बताना है, Indus valley culture. Fourth question है आपका साइंस है, कौन सी बीमारी से कौन सा पार्ट बॉडी का प्रभावित होता है तो आपको बताना है। डीबीटी का टीका किसे सुरक्षा देता है या किसको से प्रोटेक्ट करता है वो बताना है आपको। ये दो ज्योग्राफी के क्वेश्चन है, नेविगेशन वाला और ये लेटराइट सोइल वाला। एट्थ क्वेश्चन आपका पॉलिटिकल साइंस है, मनी बिल से रिलेटेड क्वेश्चन है। नाइन्थ क्वेश्चन पॉलिटिकल साइंस है, इसमें करेक्टली नॉट करेक्टली मैच का पेयर बताना है कौन सा है इसमें। टेंथ क्वेश्चन आपका एनवायरनमेंट से है, आपको रियो ट्वेंटी का डिक्लेरेशन का क्या था टाइटल बताना है आपको, आप देख सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम इनको डिस्कस करते हैं वन बाय वन। देखिए फ्रेंड्स, ये है ये है आपका हरिजन सेवक संघ। तो ये पहले क्या था? ये पहले था All India Anti Untouchability League, All India Anti Untouchability League.
All India anti untouchability league. तो ये बनी कब थी? ये बनी थी आपकी थर्टी सितंबर 1932 को, जिसे आगे चलकर इसको हरिजन सेवा संघ नाम कर दिया गया था इसका। तो इसका जो अध्यक्ष था कौन बनाया गया था? वो जगजीवन राम जगजीवन राम बने थे। जगजीवन राम इसके प्रेसिडेंट बने थे। अब समझ में आ गया? ये पहले थी all India anti untouchability league. तो थर्टी सितंबर 1932 को ये बनी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें से आपको, इसमें से कौन सा नोट करेक्टली मैच ये देखना था आपको, नोट करेक्टली मैच्ड। तो फ्रेंड्स इसमें Pitt's India act, Pitt's India act किसके टाइम पे था? वो वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पे था, Warren Hastings. Doctrine of lapse ये डलहौजी के टाइम पे था, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स डलहौजी के टाइम पर। तो इसमें डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में कभी कभी पूछा जाता कि इसने कौन कौन से प्रांतों पर जो विलय किया था वो कौन कौन से थे। सबसे पहले तो इसने सतारा, सतारा, सतारा कब किया था इसने? वो था आपका 1848। उसके बाद जस्ट बाद था जैतपुर, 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 तो जैतपुर और उसके बाद था आपका संबलपुर, संबलपुर, संबलपुर 1849। और कभी इसमें पूछा जाता कि इसमें जो अवध प्रांत था, अवध, तो अवध को कब किया था इसने? अवध को किया था 1856 में, अवध को किया था 1856 में इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत। कब लाया था? 1856। तीसरा वर्निकुलर प्रेस एक्ट, तो ये कर्जन नहीं था, ये हमारा आंसर था। अगले देख लेते हैं Ilbert bill, Ilbert bill Ripon के टाइम पे था ये। तो इसमें इल्बर्ट बिल में क्या था? इल्बर्ट बिल में ये था कि जो इंडिया के जो जजेस थे और जो यूरोप के जज थे उन्हें दोनों को इक्वल पावर्स देने का लिए प्रोविज़न लाया गया था ये इल्बर्ट बिल में, लेकिन बहुत ज़्यादा विवाद होने के बाद में इसे जो वापस ले लिया गया था। अब ये देखिए वर्निकुलर प्रेस एक्ट, ये कर्जन के टाइम पे नहीं था, तो हमारा ये आंसर हो गया सी। अब ये लाया कौन था ये vernacular press act? Vernacular press act जो आपका लेकर आया था वो लिट्टन लेकर आया था, लिट्टन, लिट्टन, लिट्टन लेकर आया था इसको, लिट्टन। और ये लाया कब था? ये लाया था 1878 में। वर्निकुलर प्रेस एक्ट किसके टाइम पे आया था? लिट्टन के टाइम पे आया था। और लाया कौन था? लिट्टन लाया था। और आया कब था? 1878 में। तो इसमें क्या था? इसमें जो इंडिया के न्यूज़पेपर थे उन पे ये पाबंदियाँ लगानी थी, तो इस, इसको जो है मुंह बंद करने वाला अधिनियम भी कहा गया था यह जो है, क्योंकि वो पहले होता यह था कि जो भारतीय लोगों की आवाज़ होती थी वो मीडिया होती थी, तो आज के टाइम ऐसा नहीं है। तो उस टाइम उस पर पाबंदी लगाने के लिए ये जो है एक्ट लाया गया था। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब ये एंशिएंट इंडिया क्वेश्चन है, इंडस वैली कल्चर से रिलेटेड। सिंधु घाटी सभ्यता वैदिक सभ्यता से किस तरह भिन्न थी, यानी कि आपका इंडस वैली कल्चर था वो वैदिक कल ये सिविलाइजेशन से किस टाइप से अलग था। तो पहला statement, it had the amenities of development city life. तो ये देखिए, तो जो सिंधु घाटी थी, जो हमारा इंडस वैली था, यहाँ पे अर्बनाइजेशन हो चुका था, अर्बनाइजेशन यहाँ पे हो चुका था। और यहाँ पे जो वैदिक कल्चर था हमारा, वैदिक कल्चर में रूरल, रूरल टाइप का ये था इधर। तो ये पहला तो ये हो गया पहला डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस देखते हैं, इसके पास चित्रलेखीय लिपि थी, it has a pictographic script. तो ये, ये, ये इंडस वैली लोगों के पास थी, जबकि ये वैदिक पीरियड के वालों के लोगों के पास नहीं थी। तो दूसरा ये डिफरेंस हो गया। तीसरा, इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था। तो it lack knowledge of iron and defensive arrow, ठीक है, तो ये बात भी सही है। जबकि इन्हें लोहे की जानकारी किसको थी, जो वैदिक पीरियड के टाइम पे लोहे की जानकारी थी। आयरन की जानकारी कहाँ पे थी, वैदिक पीरियड के टाइम पे। तो तीनों बातों में ये अलग था। तो तीनों हमारा आंसर हो गया ऑल ऑफ द अबव, इसका answer all of the above. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब ये, ये क्वेश्चन, ये साइंस का क्वेश्चन है। अब इसमें देखना है कि प्लेग, फाइलेरिया, बेरी बेरी, टाइफाइड ये किस चीज़ को इफेक्ट करते हैं। जो प्लेग है, प्लेग होता क्या है कि ये पिस्सुओं के काटने से होता है, यानी कि स्प्रेड थ्रू फ्ली बाइट्स, ये स्प्रेड थ्रू फ्ली बाइट्स यानी कि पिस्सुओं के काटने से होता है। तो हमारा पहले का दूसरा हो गया, तो पहले का दूसरा हमारा एक में ही है, तो हमारा इसका आंसर डी हो जाता है, ठीक है। अब उसमें दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है, फाइलेरिया। अब ये फाइलेरिया होता मच्छरों, मच्छरों से होता है, caused by, caused by mosquitoes. Beri beri, beri beri होता है विटामिन बी की कमी से, विटामिन बी की कमी से। और टाइफाइड तो ये आंतों को प्रभावित करता है, तो अफेक्ट द इंटेस्टाइन्स। तो ये हमारा आंसर हो गया। आगे देखते हैं, ये DPT vaccine is given to protect from, DPT का टीका निम्नलिखित में से किसे सुरक्षा हेतु दिया जाता है। डीपीटी का टीके की बात चल रही है, तो यहाँ पर देखते हैं। अब इसमें देखिए डी, डी से क्या समझ में आ रहा है आपको कि पहले में तो आंसर है नहीं हमारा, तो डी से डिप्थीरिया और टी से टेटनिस, तो डी डिप्थीरिया और टेटनिस देखो इसमें भी नहीं है। आगे देखते हैं डीपीटी, ये डिप्थीरिया और टेटनिस तो एक ही में ही है हमारा, तो ये आंसर हो गया हमारा डीपीटी, इसका आंसर सी हो गया, डिप्थीरिया, कुकुर खांसी और टेटनिस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये बताना है आपको। देखिए, tides are of great help in navigation and fishing. नौपरिवहन और मत्स्य ग्रहण यानी फिशिंग में ज्वार भाटा अत्यंत सहायक है। ठीक है, अगला देखते हैं, उच्च ज्वार भाटा बड़े जलयानों को बंदरगाह में सुरक्षित प्रवेश करने या निकालने योग्य बनाता है। High tides enables big ships to enter और लीव the harbour safely. ठीक है, अगला देखते हैं, ज्वार भाटा बंदरगाहों में साधन रोकता है। देखिए मैं आपको बता दूं, ये हिंदी मीडियम के हैं, एटलीस्ट एक एक बार वो इंग्लिश का भी देख लिया करें, क्योंकि हिंदी में बहुत ज़्यादा शब्दों को बहुत टफ बनाने की कोशिश की जाती है, या फिर ये कहें कि ये जो है आपका गूगल ट्रांसलेशन होता है तो कुछ का कुछ बोल जाता है वो, तो आपको इंग्लिश वाला भी पढ़नी चाहिए, ईजी लैंग्वेज होती है उसकी। तो आगे देखते हैं, तो कांडला एंड ये डायमंड हार्बर are tidal ports. तो इसमें पहला सही है, देखिए दूसरा सही है, तीसरा सही है, चौथा भी सही है, तो हमारे इसके चा-, चारों सही हैं। आगे देखते हैं, लेटराइट सोइल की बात कर रहे हैं यहाँ पे, लेटराइट सोइल, तो ये बोल रहा है कि they are generally red in colour, अब वो लाल रंग के होते हैं। ठीक है, नाइट्रोजन और पोटास से समृद्ध होते हैं, तो यहाँ पे रिच इन नाइट्रोजन और पोटास, तो नाइट्रोजन नहीं होता है इसमें, तो दूसरा हमारा गलत है। तो जब दूसरा गलत हो गया तो ये गलत हुआ, ये गलत हुआ, ये गलत हुआ, तो हमारे पास कौन से बचे, हमारे पास सी ऑप्शन बचा। देखिए इसमें अगर नाइट्रोजन और पोटास नहीं होता तो क्या होता है, इसमें आयरन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, इसमें आयरन और एल्युमिनियम, इसमें आयरन और एल्युमिनियम की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो अभी ये अगला क्वेश्चन देखते हैं, और ये राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अच्छा विकास हुआ, नहीं ये गलत है। राजस्थान में तीन चार टाइप की मिट्टी, उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर जलोढ़ मिट्टी है, यानी कि एलुअल सोइल है। अगला, इन मिट्टियों में टेपिकोका और काजू की अच्छी खेती होती है, तो इसमें जो ये टेपिकोका और cashew nuts grow well on this soils की बात ठीक है। तो पहला और हमारा चौथा आंसर आ जाता है इसमें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा करेक्ट है, करेक्ट देखना हमें इसमें। तो money bill, a money bill is introduce in Rajya Sabha, ये नहीं है क्योंकि लोकसभा में ही लाया जा सकता है सिर्फ वो। A money bill can be introduce in either of two house of parliament, नहीं, केवल लोकसभा में। A money bill can not be introduced in Lok Sabha, नहीं, गलत है ये। तो money bill is introduce in Lok Sabha, ये ठीक है। तो जो धन विधेयक है हमारा केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है, धन विधेयक लोकसभा में लाया। अब ये पॉलिटी का दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें मैच करना है, नोट करेक्टली मैच देखना है कि कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं है। हमारा पार्ट सेकंड में जो है सिटीजनशिप के बारे में मेंशन किया गया। पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट है, ये कहाँ से लिए गए थे, अमेरिका से लिए गए थे। डीपीएसपी है, कहाँ से लिए गए थे, ये राज्य के निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए थे, ये आयरलैंड से लिए गए थे। आयरलैंड कहाँ से लिए थे, आयरलैंड से। पार्ट फोर्थ में है तो और उसके बाद ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ पार्ट फोर्थ के ए में स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पर लाए गए थे। कब ये लाए गए थे? फंडामेंटल ड्यूटीज़ 42 अमेंडमेंट 1976 में। तो ये पार्ट इसका गलत मैच किया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या है? तो what was the title of the Rio twenty declaration? तो इस, इसका टाइटल रखा गया था the future we want, the future we want. तो पहली जो रियो अर्थ सम्मेलन हुआ था वो नाइनटीन, 1992 में हुआ था। इसके पाँच साल बाद रियो फाइव हुआ और 1997 में। उसके जस्ट पाँच साल बाद 2002 में रियो टेन हुआ, 2002 में रियो टेन। फिर 2012 में यानी कि 20 इयर्स बाद इसके रियो ट्वेंटी हुआ था। ये कब हुआ था? रियो ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेल्व में रियो ट्वेंटी। आज के हमने 10 क्वेश्चन ये बहुत अच्छे से डिस्कस किए। इसी टाइप से आप इन क्वेश्चन को डेली प्रैक्टिस करें, जिससे कि आपके ऊपर किसी भी टाइप का प्रेशर एग्जाम के टाइम पे नहीं आए। इस टाइप से अगर आप क्वेश्चन करते रहेंगे डेली तो इससे होगा क्या कि आप डेली टच में रहेंगे प्रीलिम्स टाइप के क्वेश्चन में। अगर आप मेंस का भी पढ़ रहे हैं फिर भी 10-5 मिनट निकाल के आप इन क्वेश्चन को सुन सकते हैं और उसका अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि इससे क्या रहता है कि माइंड में वो सारे सब्जेक्ट चलते रहते हैं जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो I hope ये आपको सीरीज़ कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं, और इसी ट-, अगर सीरीज़ को हम कंटिन्यू करें तो आप कमेंट करें और बताएं। और ठीक है साथियों, अब आप अपने दोस्तों से इसको डिस्कस करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको जो है शेयर करने की और, अ, हमारे टेलीग्राम चैनल को, अ, ज्वाइन करने की कोशिश करें। ठीक है, धन्यवाद।